फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और इंटरेस्टिंग comparison वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ Moto G fifty four five G और दूसरी तरफ गैलेक्सी का F twenty three five G. अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को लेने का मन बना रहे हो, कंफ्यूज हो कि कौन सा स्मार्टफोन लेना सही रहेगा, तो आज की इस comparison वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। वैसे तो गैलेक्सी के F twenty three five G का price three thousand five hundred rupees ज्यादा है, फिर भी ये स्मार्टफोन खासकर परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो Moto G fifty four five G से पीछे रह जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के F twenty three five G में Qualcomm Snapdragon seven fifty G का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ Moto G fifty four five G में मीडियाटेक का Dimensity seven zero two zero का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को Moto G fifty four five G में काफी बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वही इन दोनों स्मार्टफोन के अगर अंततः स्कोर की बात करी जाए तो उसमें भी क्लियर विनर निकल के आता है मोटो का G fifty four five G, क्योंकि Moto G fifty four five G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है वो three lakhs eighty five thousand निकल के आता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F twenty three five G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है वो two lakhs ninety seven thousand निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ Moto G fifty four five G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F twenty three five G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड फोर हंड्रेड निकल के आता है। तो एक बात तो क्लियर होगी, Moto G fifty four five G का price three thousand five hundred rupees कम है, फिर भी ये स्मार्टफोन खासकर परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो गैलेक्सी के F twenty three five G से काफी ज्यादा बेटर हो जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो Moto G fifty four five G का प्राइस कम है, फिर भी आप लोगों को डिस्प्ले में ज्यादा advantage Moto G fifty four five G के डिस्प्ले में देखने को मिल जाते हैं। सिक्स पॉइंट फाइव इंच की फुल एच डी प्लस पांच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए one twenty hertz refresh rate का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F twenty three five G में सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की टी एफ टी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि इस प्राइस को अगर देखा जाए तो गैलेक्सी के F twenty three five G में लो एवरेज क्वालिटी की ही डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले में पांच होल देखने को नहीं मिलता और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए one twenty hertz refresh rate का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो दोनों स्मार्टफोन एक जैसा मेगापिक्सल वाला सेमी अपर्चर का प्राइमरी कैमरा देखने को मिल जाता है, फिर भी कम प्राइस होने के बावजूद भी कैमरे के मामले में बेटर हो जाता है मोटो का G fifty four five G, क्योंकि Moto G fifty four five G के कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका aperture F one point eight aperture देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा एट मेगापिक्सल का मिल जाता है with L E D flash light के साथ और कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F twenty three five G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका aperture F one point eight aperture देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं with L E D flash light के साथ, पर कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो सेल्फी के मामले में भी क्लियर विनर निकल के आता है मोटो का G fifty four five G, क्योंकि Moto G fifty four five G में सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका aperture F two point four aperture देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F twenty three five G में सिर्फ एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका aperture F two point two aperture देखने को मिल जाता है, जो कि गैलेक्सी के F twenty three five G का दूसरा बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है इसका सेल्फी कैमरा। दोनों स्मार्टफोन का अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी के मामले में भी बेटर हो जाता है मोटो का G fifty four five G, क्योंकि Moto G fifty four five G में six thousand M A H की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, थर्टी वाट की टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ U S B type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F twenty three five G में five thousand M A H की ही बैटरी देखने को मिल जाती है, ट्वेंटी फाइव वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ U S B type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर बैटरी बैकअप की बात करी जाए तो गैलेक्सी के F twenty three five G को फुल चार्ज करने के बाद ट्वेल्व आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Moto G fifty four five G को फुल चार्ज करने के बाद फोर्टीन आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। गैलेक्सी के F twenty three five G का price three thousand five hundred rupees ज्यादा है, फिर भी ये स्मार्टफोन हर मामले में Moto G fifty four five G से पीछे रह जाता है। तो अगर आप लोग भी कम से कम प्राइस में एक परफेक्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग three thousand five hundred rupees कम खर्च करके Moto G fifty four five G को ही बाई करें।